Hello everyone, welcome back. तो गाइज मैं एक रिएजेंट्स पे एक सीरीज बना रहा हूँ, जैसे, लाइक, ऑक्सीडेशन रिएजेंट्स कौन से होते हैं, Reducing agents कौन से होते हैं, इन सभी को हम डिस्कस करेंगे। और मैं एक प्लेलिस्ट क्रिएट करूंगा जिसमें सभी तरह के मैं रिएजेंट्स समझा सकूं विद टिप्स और ट्रिक्स के साथ, कि जिससे आपको डिफिकल्टी ना हो इनकी फंक्शंस को और इनकी रिएक्शंस को याद करने में, राइट। ओके, तो सबसे पहले आज हम डिस्कस करते हैं रिएजेंट, वो है DIBAL-H, और ये हमारे पास Reducing agent. ओके, तो यहां पे हम कुछ टिप्स और ट्रिक्स ही डिस्कस करेंगे जिससे आपको याद करने में इसको या दिक-, दिक्कत नहीं होगी। ओके, तो यहां पे हम सबसे पहले इसका नेम और इसका स्ट्रक्चर डिस्कस करते हैं। तो इसकी जो फुल नेम है DIBAL-H की, वो ये हमारे पास di isobutyl, di isobutyl aluminium, A L से एल्यूमिनियम आ गया, एच से हाइड्रेट हो गया, राइट। हाइड्रेट है ना वर्ड, हाइड्रेट का मतलब क्या होता है, एच नेगेटिव। तो DIBAL-H हमें क्या देगा, एच नेगेटिव। जो भी रिएजेंट हमें एच नेगेटिव देता है रिएक्शन में, तो उसको हम Reducing agent बोलते हैं, राइट। तो इसका जो स्ट्रक्चर है वो ये है, एल्यूमिनियम सेंटर पे है, यहाँ पे one two three and four, four carbon है, यहाँ पे one two three and four, यहाँ पे भी फोर कार्बन है, यहाँ पे है सी एच थ्री, ये सी एच थ्री है, राइट, आपको पता होगा ये सी एच थ्री है। और इसके साथ ये जो हमारे पास हाइड्रोजन है, इसके साथ डायरेक्टली अटैच है एल्यूमिनियम के साथ, तो ये हमने इनके दोनों, दोनों के बीच में बॉन्ड बना दिया। तो ये है इसका एग्जैक्ट स्ट्रक्चर। और इसको ना आप दूसरी, अ, चीजों में भी लिख सकते हो। इसका दूसरा, अ, इसकी फॉर्म है ये, मतलब रिएक्शन में ऐसे भी लिखा हो सकता है, H aluminium iso di isobutyl, ऐसे भी लिखा हो सकता है रिएक्शन में। तो अगर ऐसे भी लिखा हो सकता है, ऐसे भी लिखा हो सकता है, तो सेम ही मतलब है, राइट। ओके, तो यहां पे हम सबसे पहले इसके फंक्शंस की बात करते हैं कि ये किसको किसमें कन्वर्ट करता है। तो यहां पे फर्स्ट है हमारे पास इंटरनल, इंटरनल एल्काइन। तो मैं यहां पे लिख देता हूं सभी, उसको हम देख लेते हैं। तो इसका फर्स्ट जो फंक्शन है वो क्या करता है, ये इंटरनल एल्काइन को सिस एल्कीन में चेंज कर देता है, राइट। इंटरनल एल्काइन कौन से होते हैं, ये सभी हम एग्जाम्पल से ही देखेंगे, राइट। दूसरा है एस्टर को ये एल्डिहाइड में भी चेंज कर सकता है और अल्कोहल में भी चेंज कर सकता है, बट कंडीशंस पे। कंडीशन क्या है, एस्टर एल्डिहाइड में तभी कन्वर्ट होगा in the presence of DIBAL-H जब टेम्परेचर लो दे रखा होगा, और जब हाई टेम्परेचर दे रखा होगा तब एस्टर कन्वर्ट होगा अल्कोहल में in the presence of DIBAL-H, right. दूसरा है साइनाइड को चेंज करेगा एल्डिहाइड में, एसिड क्लोराइड को चेंज करेगा एल्डिहाइड में, और हमारे पास ये जो है हमारे पास यहां पे देखो एन एच टू है, अगर एन एच टू की जगह एच की जगह आर भी आ सकता है, एल्काइल ग्रुप की, अल्काइल ग्रुप भी आ सकता है, तो ये क्या करेगा, इसको एल्डिहाइड में चेंज कर देगा, राइट। तो इसका जो मेन फंक्शन है वो सिंपल क्या करेगा, सिंपल देखो आपने एक चीज नोटिस की, एल्डिहाइड एल्डिहाइड, एल्डिहाइड और एल्डिहाइड, मतलब ज्यादातर ये क्या कन्वर्ट कर रहा है किसको, किसमें, एल्डिहाइड में। तो इसको आप कैसे याद कर सकते हो, देखो मैंने ऐसे याद किया था, एल है, एल और एच बी है, तो यहां पे आ गया एल्डिहाइड, एल और एल, एल्डिहाइड, सिंपल सी बात है। तो अगर आपको याद ना रहे तो आप ऐसे भी याद कर सकते हो कि मैंने ऐसे याद किया था। सिंपल देखो, ये सभी चीजों को हम यहाँ पे एग्जाम्पल से ही समझेंगे। मेन जो फंक्शन था इसका वो क्या था, एल्डिहाइड में चेंज करना है इसको, ज्यादातर रिएजेंट्स को, कंपाउंड्स को, राइट। तो अब बस यही चीज आपने याद करनी है, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये सब कुछ चीजें। अब इन सभी को हम डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्पल से समझेंगे। ओके, तो यहाँ पे मैंने कुछ एग्जाम्पल लिए हैं, हम उसको डायरेक्ट कन्वर्ट करेंगे दूसरे प्रोडक्ट में in the presence of DIBAL H, जैसे हमने फर्स्ट में अभी डिस्कस किया है। यहाँ पे मैं फर्स्ट रिएक्शन को थोड़ा सा मैकेनिज्म से आपको बता दूंगा कि कैसे कैसे होता है कन्वर्ट। ये देखो यहाँ पे पर हमारे पास क्या है, एसिड क्लोराइड है। अब हमने पढ़ा कि जो एसिड क्लोराइड है वो किस में चेंज होगा, एल्डिहाइड में, in the presence of DIBAL H. तो ये कैसे होगा वो हम थोड़ा सा मैकेनिज्म देख लेते हैं। वैसे भी मैकेनिज्म करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट ही आपने चेंज करना है बस, ठीक है। आपकी नॉलेज के लिए मैं आपको करवा रहा हूँ। देखो यहाँ पे हमारे पास क्या है, एसिड क्लोराइड है, इसको हमने क्या करना है, एल्डिहाइड में चेंज करना है in the presence of DIBAL H. तो क्या होगा यहाँ पे, यहाँ पे क्या है हमारे पास एल्यूमिनियम है। एल्यूमिनियम के पास क्या होता है, वैकेंट ऑर्बिटल्स होते हैं ना, वैकेंट ऑर्बिटल होता है। वैकेंट ऑर्बिटल की वजह से क्या होगा, इसके पास खाली स्पेस है कि ये अपने यहाँ पे इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर सकता है किसी से भी। यहाँ पे देखो ऑक्सीजन के ऊपर क्या है, लोन पेयर है ऐसे, तो क्या करेगा, अपने लोन पेयर इसके वैकेंट ऑर्बिटल में भेज देगा। तो क्या होगा, ऑक्सीजन और एल्यूमिनियम के बीच में अब बॉन्डिंग हो जाएगी। तो कैसे होगा यहाँ पे नेक्स्ट टाइम में, R bond C bond C L ऐसे ही रहेगा, डबल बॉन्ड ओ। अब इसने अपने लोन पर इसको दिए हैं ना, तो इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आएगा, कमी आ गई ना ऑक्सीजन के ऊपर, एक लोन पर ऐसे ही रहेगा, इसके ऊपर आ गया पॉजिटिव चार्ज, और इसके बीच में डायरेक्ट बॉन्डिंग हो जाएगी एल्यूमिनियम के साथ। अब एल्यूमिनियम ने अपने अंदर इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट किए हैं, कौन सा चार्ज आएगा इसके ऊपर, नेगेटिव चार्ज आएगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन के ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है। तो यहां पे हमारे पास आ जाएगा इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज एल्यूमिनियम के ऊपर, और ये इसके साथ हाइड्रोजन ऐसे ही अटैच्ड रहेगा, और बाकी ऐसे ही आपने अटैच कर देना ये। अब क्या करना आपने, अब ऑक्सीजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, ऑक्सीजन वैसे भी इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है एलिमेंट, ठीक है, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होगा तो और ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा। तो ये जो स्पीसीज हमारे पास जनरेट हुई है वो ज्यादा क्या होगी, अनस्टेबल होगी। अब इसने स्टेबल होना है, तो कैसे होगा स्टेबल, अगर ये पॉजिटिव चार्ज खत्म हो जाए, राइट, क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो कैसे हो सकता है, यहां पे इसने यहां से बॉन्ड यहां से ब्रेक हो गया, यहां पे क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा, यहां पे क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज। जैसे ही यहां पे पॉजिटिव चार्ज आएगा, इसने अपने इलेक्ट्रॉन यहां पे दे देने हैं, क्योंकि हाइड्रोजन क्या स्मॉलेस्ट एलिमेंट होता है, अपने इलेक्ट्रॉन इजीली से किसी को भी दे सकता है। तो यहां पे इस बॉन्ड में जो दो इलेक्ट्रॉन होंगे यहां पे भेज देगा, जैसे यहां पे ब्रेक होगा तो नेक्स्ट टाइम में क्या बनेगा, ये अब यहाँ पे डबल से सिंगल बॉन्ड जनरेट हो गया ऑक्सीजन, इसके ऊपर दो इलेक्ट्रॉन आ गए अब, राइट। अब यहाँ पे एल्यूमिनियम ऐसे और ये ऐसे, और ये जो हाइड्रोजन इसके साथ चला गया और यहाँ पे आ गया क्लोरीन, राइट। अभी अब क्या होगा यहाँ पे, अब आपको पता है कि जो क्लो-, अ, जो Cl होता है वो क्या होता है, बेस्ट लिविंग ग्रुप होता है। जितने भी हमारे पास हैलाइड आयंस होते हैं, हैलोजन्स होते हैं, वो बेस्ट लिविंग ग्रुप होते हैं। तो क्या करेगा यहाँ पे, ये ऐसे निकलेगा और ये अपने इलेक्ट्रॉन यहाँ पे देगा, क्योंकि जब भी यहाँ से निकलेगा तो यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आएगा, कार्बोकैटायन जनरेट होगा, तो इसको बैलेंस करने के लिए ये अपने इलेक्ट्रॉन ऐसे देगा। तो नेक्स्ट टाइम में हमारे पास ये बनेगा, यहाँ पे डबल बॉन्ड आ गया ना ऑक्सीजन के बीच में, H यहाँ पे ऐसे रहेगा, ये जितना भी पार्ट है वो क्या है, बाहर चला गया, राइट। हमारे पास क्या बन गया अब, ये क्या है, एल्डिहाइड है, ये क्या है, एल्डिहाइड है। मतलब Cl को रिप्लेस कर दिया H के साथ in the presence of DIBAL H। बस ये था शॉर्टकट, यही आपने करना है, ये मैकेनिज्म करने की जरूरत नहीं है। अब देखो हम डायरेक्ट ही अब रिप्लेस करेंगे। यहाँ पे क्या है, CN है, CN क्या है, साइनाइड। मैंने अभी बताया कि जो साइनाइड था वो किस में चेंज होगा, एल्डिहाइड में। तो क्या करना आपने, इसको आपने चेंज कर देना एल्डिहाइड में, बाकी ये सब कुछ सेम रहेगा। तो ये ऐसे बनाओ, ये H ऐसे ही रहेगा, ये डैश में H, ये ऐसे सब कुछ ऐसे ही रहेगा, फर्क यहां पे पड़ेगा। तो क्या करना है, यहाँ पे सिर्फ CHO लगा देना है। ये देखो CHO ही लगाया ना हमने यहाँ पे भी, इसकी जगह पे हमने क्या किया था, यहाँ पे H लगा दिया, ठीक है। अब यहाँ पे जो CN है इसकी जगह पे क्या कर देना है, एल्डिहाइड ही जनरेट करना ना, तो इसको आप खोलोगे तो ऐसे ही रहेगा ना, C double bond O bond H, aldehyde बन जाएगा पूरा। तो ये क्या है हमारे पास, एल्डिहाइड, सिंपल। अब नेक्स्ट है हमारे पास, ये हमारे पास क्या है, एस्टर है। एस्टर का फॉर्मूला क्या होता है, R C O O R, ये होता है ना एस्टर। अब ये कैसे एस्टर है देखो, ये हमारे पास आर मिथाइल है ना, आर सी, इसके ऊपर डबल बॉन्ड ओ भी होगा ना, ये वाला आर सी ओ ओ आर, ये पूरा आर हमारे पास, ये जितना भी है ये आर हो गया, ये वाला, ये वाला हो गया, ये ओ आर हो गया, ये ओ आर। तो ये क्या हमारे पास एस्टर है। अब एस्टर को हमने किस में चेंज करना है, अब एस्टर की दो कंडीशंस थी हमारे पास, एक तो एल्डिहाइड में भी कन्वर्ट होगा, दूसरा क्या था अल्कोहल में भी होगा। अब हमने कंडीशन चेक करनी थी टेम्परेचर की, टेम्परेचर अगर कम होगा तो एल्डिहाइड बनेगा, हाई होगा तो अल्कोहल बनेगा। यहां पे है माइनस सेवेंटी एट, माइनस का मतलब क्या है, बहुत कम ही है, बहुत ठंड है, फ्रीजिंग पॉइंट है ना, मतलब बहुत कम टेम्परेचर है, तो कम है तो क्या बनेगा हमारे पास, एल्डिहाइड बनेगा। तो एस्टर से एल्डिहाइड बनेगा। तो क्या करना हमने, ये सब कुछ ऐसे ही रहेगा, राइट। अब इसकी जगह पे हमने क्या लिख देना, हमने simple C double bond O bond H, बस ये कर देना है। शॉर्टकट एल्डिहाइड, जैसे हमने यहाँ पे किया था ना सी एच ओ, यहाँ पे भी सी एच ओ लिख देना, कुछ भी नहीं करना, सिर्फ ये चीज को हमने चेंज कर देना है एल्डिहाइड में, बाकी सब कुछ सेम रहेगा। नेक्स्ट, अब ये दोनों ना काफी थोड़ा सा डिफरेंट है, तभी मैंने यहाँ पे लिखवाए हैं। देखो यहाँ पे भी DIBAL-H लिखा था, यहाँ पे भी DIBAL-H लिखा है, यहाँ ये डीसीएम क्या है, ये सोलवेंट है, इसका कुछ काम नहीं है, ये ऐसे ही हमने लिखा हुआ है, ठीक है, ये बस सिंपल डराने के लिए कुछ भी नहीं है। यहाँ पे क्या हमारे पास टेम्परेचर है माइनस सेवेंटी एट डिग्री था, यहाँ पे भी माइनस सेवेंटी एट डिग्री है। अब देखो ये हमने लेट कर लिया कि हमारे पास ये क्या है, आर है, ठीक है, ये क्या है हमारे पास सी ओ ओ आर, तो आप फिर बोलोगे ये एस्टर है, ठीक है, हमने मान लिया एस्टर है, DIBAL-H भी है, एस्टर भी है, और टेम्परेचर क्या है, लो टेम्परेचर है। तो आप फटैक से बोलोगे कि हमारे पास क्या बनेगा, लो टेम्परेचर की कंडीशन में एल्डिहाइड बनेगा। तो एल्डिहाइड यहां पे बनाओगे, ये पूरा ऐसे ही लिख दोगे, यहां पे बनेगा सी एच ओ, यही बनाओगे तो आपका कांटा पड़ेगा। क्यों? अब आपने एक थोड़ा सा डिफरेंस देखना है। देखो अगर आपको कुछ ऐसे दे रखा होगा ना तो आपने क्या करना है, जैसे मैं अभी ना पहले प्रोडक्ट बनाता हूँ, क्या है इसका मतलब, पीएच का मतलब होता है फिनाइल रिंग, फिनाइल रिंग, ये फिनाइल रिंग है पीएच का मतलब। यहाँ पे ना ये कार्बन एक्स्ट्रा, ठीक है, कार्बन बीओसी हमारे पास क्या होता है, लीविंग ग्रुप होता है, सीएल, बीओसी, आईएस, इतने भी हमारे पास क्या लीविंग ग्रुप्स होते हैं, इसको ऐसे लिख दो, कुछ नहीं इनका काम। ये अब यहां पे आएगा सी एच टू ओ एच, ये हमारे पास बना अल्कोहल। अब माइंड में क्वेश्चन आएगा कि अल्कोहल क्यों, क्योंकि टेम्परेचर तो कम था, अब तब भी अल्कोहल बन रहा है, अगर टेम्परेचर ज्यादा होता प्लस में तो क्या होना था, अल्कोहल बना था, बट यहाँ पे लो टेम्परेचर की कंडीशन पे भी अल्कोहल बन रहा है, क्यों बन रहा है, देखो सी एच टू ओ एच का मतलब क्या है, अल्कोहल है। अब आपने ये याद रखना है कि अगर हमारे पास एस्टर दे रखा है और एस्टर के साथ एस्टर के बीच में डबल बॉन्ड दे रखा है, ये हमारे पास एक्टिवेटेड डबल बॉन्ड। अगर आपको कुछ ऐसे नहीं देखने को मिलेगा एस्टर के केस में DIBAL-H भी है और टेम्परेचर भी कम है, तो आपने क्या कहा है, एल्डिहाइड नहीं बनाना, अल्कोहल बनाना है। ये हमारे पास क्या है, एक्टिवेटेड। एक्टिवेटेड डबल बॉन्ड का मतलब क्या होता है, जैसे देखो, जैसे इसको ना हमने ओपन कर दिया, C double bond O O E T, इसको मैंने ओपन कर दिया, अटैच्ड विद ये कार्बन है, ये कार्बन है, इसके साथ डबल बॉन्ड है। एक्टिवेटेड का मतलब क्या है, ये ऐसे आगे ट्रांसफर करेगा, ये ऐसे जाएगा, मतलब सिंपल क्या है, इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट हो रही है डबल बॉन्ड्स में, तो ऐसे अगर मूवमेंट हो रही है तो उसको बोलते हैं एक्टिवेटेड डबल बॉन्ड। तो अगर आपको ऐसे कुछ देखने को मिलेगा, आपने खोल लेना पहले इसको, सभी स्ट्रक्चर को खोल लेना। अगर आपको देखने को मिलता है कि एक्टिवेटेड है एस्टर की प्रेजेंस में और ये DIBAL-H भी है और टेम्परेचर कम है, हमने क्या करना है, एल्डिहाइड नहीं बनाना है, अल्कोहल बनाना है। तो ये दोनों काफी इंपॉर्टेंट थी रिएक्शंस।
Now next example is, हमने इंटरनल एल्काइन की बात की थी कि जो इंटरनल एल्काइन है वो सिस एल्कीन में चेंज हो गया in the presence of DIBAL H. Okay, so DIBAL H है, ये हमारे पास है इंटरनल एल्कीन, इंटरनल एल्काइन है ये, आइन मतलब ट्रिपल बॉन्ड। अब इंटरनल का मतलब क्या है, बीच में ही ट्रिपल बॉन्ड होना चाहिए, ये बीच में ट्रिपल बॉन्ड है, इसके बाद भी कार्बन है और इसके आगे भी कार्बन है। ये जो ट्रिपल बॉन्ड है दो कार्बन के बीच में होना चाहिए और इनके साइड में क्या होने चाहिए, कार्बन होने चाहिए, राइट। ओके, अगर यहाँ पे फॉर एग्जांपल सी एच थ्री की जगह एच होता ना, तो ये हमने इंटरनल एल्काइन नहीं बोलना था, वो होना था टर्मिनल। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, देखो टर्मिनल कौन सा होता है, आपको डिफरेंस पता होना चाहिए। C H three bond C triple bond C bond H. अब यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड जो है, यहाँ पे तो इस कार्बन के साथ सी एच थ्री है जैसे यहाँ पे था, बट इसके साथ अब सी एच थ्री नहीं है। अगर ऐसा कुछ देखने को मिलता है, ये इंटरनल नहीं है, ये क्या है, टर्मिनल है। टर्मिनल मतलब साइड पे है, एंड पे ट्रिपल बॉन्ड है इसके साथ, बस कुछ भी नहीं है, ये टर्मिनल एल्काइन है। तो ये टर्मिनल एल्काइन को नहीं चेंज करेगा, सिंपल इंटरनल एल्काइन को ही चेंज करेगा। ओके, तो सिस एल्कीन बनेगी, सिस एल्कीन आपको बनानी आती है, कैसे बनेगी, ट्रिपल बॉन्ड डबल बॉन्ड में जनरेट होगा, एल्कीन मतलब डबल बॉन्ड। तो यहाँ पे सिंपल आपने क्या कर देना है, C H three C double bond C, यहाँ पे सी एच थ्री और यहाँ पे आएगा एच और एच, ये बन गया हमारे पास सिस एल्कीन। कुछ भी नहीं करना, डायरेक्ट आपने चेंज कर देना in the presence of DIBAL H, right. Okay, क्योंकि सिस एल्कीन में क्या होता है, ये वाले क्या आते हैं एक साइड पे होते हैं, बाकी एक साइड पे होते हैं, सेम सेम वाले। अब एक और डिफरेंस है, अगर यहाँ पे DIBAL-H की जगह पे सोडियम और लिक्विड अमोनिया दे रखा होगा कोमा डाल के, अगर ऐसा रिएजेंट देखने को मिलेगा और इंटरनल एल्काइन होगी तो आपने क्या करना है, सिस एल्कीन नहीं बनाना, आपने ट्रांस एल्कीन बनाना। तभी मैं आपको साथ में लेकर चल रहा हूं। यहाँ पे बनेगा आपका trans alkene, that is C H three C double bond C, यहाँ पे एच और यहाँ पे सी एच थ्री और यहाँ पे एच, ये दोनों ऑपोजिट में आएंगे तो इसी वजह से इसका नाम बन गया ट्रांस एल्कीन। ये आपको सब कुछ पता है, तो आपने ये दोनों डिफरेंस याद रखने हैं। ओके, नेक्स्ट एग्जांपल, यहां पे ये हमारे पास एल्काइन दे रखा है और DIBAL-H दे रखा है, तो क्या हमारे पास क्या बन जाएगा, सिंपल क्या बनेगा, सिस एल्कीन बनेगी। तो इसको बनाओ यार, ये बनेगा, यहाँ पे डबल बॉन्ड, यहाँ पे एच और यहाँ पे एच, तो ये बन गई सिस एल्कीन, सिंपल, दोनों सेम साइड पे हैं, राइट। ओके, नाउ नेक्स्ट, ये थोड़ा सा डिफरेंट है, कुछ भी डिफरेंस नहीं है, कुछ भी नहीं है, सिंपल है। अब देखो यहाँ पे ये कुछ दे रखा है, DIBAL-H है और ये हमारे पास क्या है, प्रोटोनेशन के लिए दे रखा है H three O positive. Okay, तो इसको आपने कैसे सोल्व करना है, अगर आपको समझ में ना आए कि ये क्या दे रखा है और DIBAL-H भी दे रखा है, DIBAL-H पता लग गया कि हाँ DIBAL-H की प्रॉपर्टीज क्या है कि इस, इसको इसमें चेंज करता है, ये आपको याद होनी चाहिए। अगर आपको ऐसे कुछ देखने को मिलता है कि आपको समझ नहीं आ रहा कि ये क्या क्या दे रखा है, ये क्या मतलब एसिड क्लोराइड है या मतलब ये हमारे पास एस्टर दे रखा है या कुछ भी दे रखा है साइनाइड में, आपको समझ नहीं आया तो आपने क्या करना है, मैकेनिज्म फॉलो करना है। जैसे हमने मैकेनिज्म किया था ये वाला, ये वाला मैकेनिज्म कि हमारे पास जो ऑक्सीजन के ऊपर लोन पेयर होते हैं वो किसके, आ, वो कहाँ पे जाते हैं, एल्यूमिनियम के वैकेंट ऑर्बिटल में। तो आपने भी ऐसे ही करना है। देखो ये वैकेंट बना लिया, उसी ऑक्सीजन के इलेक्ट्रॉन जाएंगे जो डबल बॉन्ड के साथ अटैच्ड होगा। यहाँ पे डबल बॉन्ड है ना, यहाँ पे भी डबल बॉन्ड है। देखो आप कहोगे कि यहाँ पे भी दे सकता है, बट नहीं, यहाँ पे ही देगा, डबल बॉन्डेड वाला ऑक्सीजन ही देगा। यहाँ पे गए इसके वैकेंट में, इन दोनों के बीच में डायरेक्ट बॉन्ड बनेगा, ठीक है। इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आएगा तो ये यहाँ से ऐसे आ, मतलब रिमूव हो गया जैसे हमने किया था, ठीक है। आपने वैसे ही बना के देख लेना। तो हमारे पास बनेगा ऐसे, ये एच ऐसे ही रहेगा, यहाँ पे भी एच ऐसे ही रहेगा, ऑक्सीजन ऐसे, यहाँ पे हमारे पास अम, ये O positive charge, electrons, aluminium, यहाँ पे नेगेटिव, यहाँ पे हाइड्रोजन और डाइबल, ओ सॉरी डी आई बी लिख दो बस, इतना हो गया। अब यहाँ पे क्या करना है, इसको ऐसे रिमूव किया, यहाँ पे आएगा नेक्स्ट टाइम पे एच, ये डार्क का मतलब क्या है, ऊपर की तरफ एच, राइट, ओके। सो यहाँ पे um, ये और यहाँ पे आएगा ऑक्सीजन, इसके ऊपर लोन पेयर आ चुके हैं, aluminium, hydrogen, di B, right, okay. So यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, नेक्स्ट स्टेप में आपने करना है इसको क्लीव करना है और यहाँ पे आएगा पॉजिटिव चार्ज, इसको ऐसे करना है, राइट। जैसे यहाँ पे किया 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 था हमने कि जो कार्बन के साथ जो हमारे पास Cl था उसको हमने क्लीव करवाया था और ये जो था इन दोनों के बीच में बॉन्ड बना था, ये वाला बॉन्ड यहाँ पे आया था। तो सेम यहाँ पे भी हम कर रहे हैं, ये जो यहाँ पे कार्बन है ना, कार्बन के साथ वहां पे क्या था, क्लोरीन था इस साइड पे, यहाँ पे ऑक्सीजन है, तो यहाँ से रिमूव किया, इन दोनों के बीच ये वाला इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आएंगे, तो इन दोनों के बीच में कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में डबल बॉन्ड बनेगा दोबारा से। जैसे यहाँ पे था ना शुरू में कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में डबल बॉन्ड था, सेम ही यहाँ पे हमने करवाना है। तो नेक्स्ट टाइम में ये हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, ओके, यहां से क्लीव हो गया, यहां पे आएगा ओ नेगेटिव बनेगा ना, ओ नेगेटिव बनेगा, और यहां पे ऐसे ओ और यहां पे एच, राइट, ओके। देखो यहां पे इन दोनों के बीच में डबल बॉन्ड बन गया, ठीक है, और यहाँ पे आम, इसके साथ एच भी तो होगा ना, यहाँ पे देखो कार्बन है वन टू थ्री, इसके पीछे एक एच भी तो होगा, चार वैलेंसी पूरी करनी होती है, ये वाला एच यही है, इतना हो गया। अब यहाँ पे ये तो चला गया बाहर, यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आ गया। अब ये नेगेटिव चार्ज कैसे बैलेंस हो सकता है, यहां से आएगा एच पॉजिटिव, क्योंकि जो एच थ्री ओ पॉजिटिव होता है वो कैसे बनता है हमारे पास, एच थ्री ओ पॉजिटिव कैसे बनता है, H two O plus H positive के साथ। तो एच टू तो ऐसे ही रहेगा, एच पॉजिटिव यहां से आएगा, यहां से एच पॉजिटिव आ गया, इसने एच पॉजिटिव, इसने उस एच पॉजिटिव के ऊपर अटैक किया तो इसके साथ एच अटैच्ड हो गया, इसका नेगेटिव चार्ज खत्म हो गया, तो ये हमारे पास बन गया प्रोडक्ट, राइट। तो ये हमारे पास क्या है अब, ये क्या है, एल्डिहाइड। बस ये था हमारे पास प्रोडक्ट। सो आई होप ये वीडियो आपको काफी हेल्पफुल रही होगी। तो ये थी वीडियो ऑन DIBAL-H के ऊपर, और नेक्स्ट टाइम में हम और भी आगे फर्दर रिएजेंट्स डिस्कस करेंगे, जैसे मेटा CPBA, oxidising agent, further ऐसे, राइट। मैं आप, आपको एक प्लेलिस्ट बना के दूंगा, वहां पे सभी रिएजेंट्स होंगे, आप वहां से देख सकते हैं। ओके, सो आई होप ये वीडियो आपको काफी हेल्पफुल रही होगी। तो ऐसी वीडियोस के लिए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Happy learning.